नमस्कार दोस्तों, welcome to PVR study. आज से हम लोग देखेंगे डीएलएड की सेकेंड सेमेस्टर की गणित, जो कि एकदम स्टार्टिंग से होगी। तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि सभी Class को देखिएगा और फिर जानकारी को पूरा समझिएगा, ठीक है। अगर आप सभी Class को देखते हैं तो आपको पूरा समझ में आएगा, ये हमारी गारंटी और जिम्मेदारी होगी, ठीक है। तो हर दिन की Class को देखिएगा और समझिएगा। आज का हमारा टॉपिक होगा वर्ग और वर्गमूल। बहुत से लोगों को दिक्कत होती है वर्गमूल कैसे निकालते हैं और वर्ग क्या होता है, तो हम दोनों चीज को समझते हैं और आगे बढ़ते हैं। जैसे हमने लिख दिया 4, 4 क्या है? ये 4 जो है ना, ये 2 का वर्ग है, ठीक है। 4 क्या है? 2 का वर्ग है। कैसे, अभी आपको दिखाते हैं। अगर हमने लिख दिया 2, 2 क्या है? 2 4 का वर्गमूल है, मतलब समझ गए होंगे अब आप लोग। 4 का वर्गमूल 2 और 2 का वर्ग क्या होगा? 4। देखिए आपको आगे समझाते हैं कैसे, ऐसे नहीं समझ में आ रहा होगा, है ना, ऐसे उड़ रहा होगा ऊपर से। देखिए ऐसे, ये है आपका वर्ग और ये है आपका वर्गमूल, दोनों में अंतर समझ लीजिएगा। इसे इंग्लिश में Square बोलते हैं और उसे बोलते हैं Square root, ठीक है। तो चलिए दिखाते हैं आपको। जैसे अगर हमने कहा कि 2 की घात लगा दिया 2, तो ये इसे बोलते हैं वर्ग, इंग्लिश में होल Square भी बोला जाता है। ये 2 जो घात लगी ना, इसका मतलब ये हुआ कि आप इस संख्या को जो ब्रैकेट के अंदर में है इसे उतना बार लिख सकते हैं जितना इसके चुटकी पे नंबर है। तो 2 है तो आप 2 बार लिख सकते हैं, तो ये 2 दूना क्या हो जाएगा? 4, 4 आया ना, ठीक। वर्गमूल क्या होता है? अगर इस 4 का हम वर्गमूल करेंगे तो ये 2 आ जाएगा, 2, समझ रहे ना। वर्गमूल ऐसे करते हैं, वर्गमूल करने के लिए इसको 4 को ऐसे लिखते हैं, है ना। फिर क्या करते हैं, 4 में क्या करेंगे, भाग करते हैं बारी बारी से। पहले 2 से भाग करेंगे, फिर 3 से, फिर 4 से, फिर 5 से। एक कंडीशन होती है कि भाग पूरा पूरा जाना चाहिए, शेषफल 0 आएगा तभी वो आपका भाग माना जाएगा, ठीक है। तो जैसे देखिए 4 में हम 2 से भाग करते हैं तो 2 दूना 4, ये पूरा पूरा कट जाता है, 0 आता नीचे ना, इसका मतलब ये एक्सेप्टेड है। लेकिन अगर कोई बोले कि इसमें 3 से भाग कर दो भाई 4 में, तो क्या सही होगा? देख लेते हैं। 4 का भाग करेंगे तो 3 एकम 3, 1 आया, देखिए शेषफल 1 आ रहा, 0 नहीं आया, तो ये एक्सेप्टेड नहीं है। उसी संख्या से भाग करेंगे जो पूरी पूरी काट दे, शेषफल 0 आए।
तो ये दो बार भाग जाएगा तो कितना आया था, अभी आपने देखा था 4 में जब भाग किए थे हमने 2 से, तो 2 दूना 4, ऊपर कितना आया था 2 ना। जो ऊपर आता है उसको इस संख्या के नीचे लिखा जाता है, और जिस संख्या से भाग करते हैं, इस 2 से हमने भाग किया था तो इसको उसके सामने लिखते हैं। तो ये हो गया 2। अब इस 2 में किससे भाग करें कि कट जाए, 2 ही एक ऐसी संख्या है जो सम भी है और अभाज्य भी है, ये केवल 2 से ही कटेगी, तो 2 1 कम 2 है ना, एक आ गया तो छोड़ देंगे, हो गया ये सेटिस्फाइड। अब हम इसके नीचे लिख सकते हैं ऐसे अंडर रूट में, ये 2 बार कटा है ना, तो 2 गुणा 2 हो गया। फिर इसमें जोड़ा बनाते हैं, क्या बनाते हैं, पेयर। कपल नहीं बोलेंगे भाई, पेयर बोलेंगे यहाँ पर। कपल मतलब भी जोड़ा होता है, पेयर मतलब भी होता है। तो पेयर बना के क्या करते हैं, दोनों में से एक गिनती बाहर निकाल देते हैं, ये हो गया इसका उत्तर। मतलब उस जोड़े में से एक गिनती बाहर निकल जाएगी, अंडर रूट का प्रक्रिया खत्म हो जाएगी, मतलब ये गंगा नहा के पवित्र हो गए, बाहर आ गए। समझ गए ना, ये हो गया 2। उम्मीद करते हैं इससे आप समझ गए होंगे, नहीं तो हम आपको आगे बढ़ाते हैं और फिर आगे बताते हैं। आपने देखा 2 का वर्गमूल कितना आया, माफ करिएगा 2 का नहीं, 4 का वर्गमूल 2 हुआ और 2 का वर्ग कितना हुआ 4। देखिए इसको मिटा दे तो आपको क्लियर हो जाएगा, ये देख लीजिए ना, एकदम स्पष्ट हो जाए, जिससे अंतर आपको मालूम हो जाए। अंतर आपको समझ में आया होगा, स्क्रीनशॉट ले लें, वीडियो को पीछे करके लिख लें, ठीक है। और कोई भी भाई वीडियो को डाउनलोड नहीं करेगा, जो भी देखेंगे ऑनलाइन देखेंगे, नहीं तो आपको क्लास रोक दिया जाएगा अगर आप डाउनलोड करेंगे तो, ठीक है। तो ये देखिए 4 क्या है, 2 का वर्ग 4 है और 4 का वर्गमूल क्या है, 2 है। एक दूसरे के बिल्कुल विरोधी है, एकदम उल्टा उल्टा है भाई, ठीक है। आगे चलें, देखिए वर्ग और वर्गमूल में अंतर समझने का एक दूसरा और भी सवाल, question number second. Question number second में हमने लिया है 4 और 16, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, अगर 4 को वर्ग करेंगे, Square root करेंगे, माफ करिएगा Square root नहीं Square करेंगे, 4 का Square करेंगे तो 4 गुणा 4 मतलब 16 आ जाएगा। समझ में आई बात ना? यानी कि 4 का जो Square आया वो कितना आया, 16 आया, यानी कि 4 का वर्ग कितना आया, 16 आया। लेकिन अगर 16 का वर्गमूल करेंगे तो 4 आ जाएगा। ये दोनों एक दूसरे की विरोधी पार्टियां हैं भाई। तो चलिए इधर दिखाते हैं आपको, ये 16 का वर्गमूल किया तो अब ये प्रक्रिया करना आप जानते हैं वर्गमूल, अगर नहीं जानते तो बताइएगा। पहले क्या करते हैं, जो यहाँ नंबर होता है उससे छोटे से छोटे नंबर से भाग करते हैं। अगर 1 से भाग करेंगे तो 16 में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए हम 2 से शुरू करते हैं।
कंडीशन ये होती है कि भाग करने के बाद शेषफल 0 आना चाहिए। अगर 2 में भाग करेंगे 16 से तो शेषफल 0 आएगा, क्योंकि 2 8 16 होता है, जानते हैं आप। अगर 3 से भाग करेंगे 16 में तो नहीं कटेगा, क्योंकि एक शेषफल बच जाएगा, तो 3 यहाँ पर स्वीकार नहीं होगा, not accepted. 2 से करेंगे तो 2 8 16, समझ गए ना। ऐसे भाग करते हैं, इसको यहाँ पे समझ ले बहुत अच्छे से। ये 2 से भाग किया तो 2 8 16 और घटाने पे आ गया 0। जिससे भाग करते हैं उसे भाजक बोलते हैं और इस भाजक को इसके सामने लिखते हैं। जो ऊपर बचता है परिणाम के रूप में, फल के रूप में, इसे भागफल बोलते हैं और इसको नीचे खिसका देते हैं। हो गया ना। बस यही प्रक्रिया आगे बढ़ाते हैं फिर से। तो 2 चौका 8 और फिर 2 से करेंगे तो 2 दूना 4 और फिर 2 से करेंगे तो 2 1 कम 2। आपने देखा होगा 4 बार 2 आया है, तो कुछ भी नहीं करते हैं, इसको भी ऐसे रूट के अंदर में लिख लेते हैं 4 बार, ये हो गया ना। फिर क्या करते हैं, 2 2 का जोड़ा बना देते हैं। ये जोड़ा जानते हैं ना, 2 2 लोगों का होता है, ये हो गया जोड़ा। अब क्या करेंगे, एक एक जोड़े से एक एक लोग को बाहर कर देंगे, बस हो गया काम खत्म। जैसे ये देखिए 2 हो गया और ये 2 इक्वल क्या आ गया 4। जैसे अगर कोई योजना का लाभ लेना है और मम्मी पापा हैं या फिर अंकल आंटी हैं, तो उसमें से अंकल आंटी में से एक लोग को या मम्मी पापा में से एक लोग को ही उस योजना के लिए अप्लाई करना होता है, है ना। आप लोग इसे सिंपल में व्यवहारिक तौर पे समझ सकते हैं। ये नहीं कि कोई योजना का लाभ लेना है, कुछ भी अगर मिल रहा भाई तो मम्मी अलग ने फॉर्म भर दिया, पापा ने अलग भर दिया, कुछ भी अगर करना है तो मम्मी अलग पापा अलग, ऐसा नहीं होता है ना। तो ये मुफ्त की योजना होती है, इसमें दोनों में से केवल एक, दोनों नहीं, ठीक। तो इस जोड़े से एक दो बाहर आ गया, इस जोड़े से एक दो बाहर आ गया, और इस तरह से क्या हो गया, 4 हो गया। समझ गए ना। कोई कंफ्यूजन है तो निसंकोच कमेंट कर सकते हैं। और लाइव क्लास को ज्वाइन करने के लिए, पर डे क्लास देखने के लिए ऊपर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें JOIN join लिख करके भेज सकते हैं, या फोन कॉल कर सकते हैं, या फिर आप हमें मिस कॉल भी कर सकते हैं। अगर आप क्लास ज्वाइन करेंगे तो हर दिन आपको क्लास मिलेगी। आज आपकी क्लास जो है बहुत छोटी होगी, नहीं तो इसके बाद जब आपकी लाइव होने लगेगी तो फिर से 2-2 घंटे की, 1-1 घंटे की लाइव क्लास होगी। आप लोग नॉन स्टॉप पढ़ाई करेंगे। अगली और सभी क्लास का समय जल्दी ही अपडेट कर दिया जाएगा, बिल्कुल परेशान ना हो। आपको हम थोड़ा और से एग्जाम्पल बता देते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जो अभी आपने देखा उस अनुभव के आधार पर आप लोग बोल सकते हैं कि 3 का वर्ग 9 है और 9 का वर्गमूल 3 है।
4 का वर्ग 16 है और 16 का वर्गमूल 9 है। इस तरह से कुछ वर्ग और वर्गमूल आपको याद कर लेने हैं 10 से 15 तक के, जिससे आपको परीक्षा में आसानी हो। और इसको बैठ के रटना नहीं है कि भाई 3 का वर्ग 9, 3 का वर्ग 9, 3 का वर्ग 9, नहीं तो बगल वाले पड़ोसी लोग बोलेंगे कि ये पागल हो गया। तो पागल नहीं बनना है, केवल इसे समझ लेना एक बार बस। समझ गए ना? कोई भी चीज रटने से याद नहीं होता है, आज इसको अपने दिमाग में बैठा लें, ठीक है ना। नहीं तो आपने सुना होगा कि पढ़ते हैं सागर भर, समझ में आता है नदिया के बराबर, है ना, और याद होता है तालाब के बराबर, और 4 दिन बाद बचता है बाल्टी के बराबर। और जब आप पेपर देने जाते हैं तो कितना बचता है? चुल्लू बराबर। और जब चुल्लू बोल दिया तो आप लोग समझ गए होंगे आगे क्या आने वाला है। बहुत समझदार है ना, तो आगे नहीं बोलना है, अब आप लोग समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। अगर बड़ी संख्या ले लें 12, तो 12 का वर्गमूल क्या होगा? देखिए यहाँ पे कुछ गड़बड़ लिखा है ना, ये 12 का 6 का वर्ग 36 होगा, तो यहाँ पे लिखेंगे 12 का वर्ग क्या होगा? 144, और 144 का वर्गमूल क्या होगा? 12 होगा। बस ये आप लोग कुछ याद कर लें, ठीक है। 144 का वर्गमूल कितना है? 12 है। आज की क्लास बस इतना ही, फिर अगली क्लास में हम लोग मिलेंगे और ज्यादा टॉपिक लेकर के, उसे जरूर देखिएगा। इस नंबर पर मिस कॉल या व्हाट्सएप पे मैसेज करके JOIN join लिखकर भेजिएगा अगर हर दिन क्लास चाहते हैं तो, और नहीं चाहते हैं तो राम राम। आज के लिए बस इतना ही। ये नंबर आपको कॉल के लिए भी दिया गया है, यहाँ पर आप 32 की जगह पर 33 भी कर सकते हैं। दोनों नंबर पे आप कॉल करके किसी भी प्रकार की इंक्वायरी कर सकते हैं। इतना ही नहीं, अगर आप और भी विषय की क्लास चाहते हैं जैसे कि पर्यावरण, बाल विकास, मनोविज्ञान, सामाजिक विज्ञान आदि, तो आप डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से Unacademy पर फॉलो करें। कोई प्रकार की अगर सहायता चाहते हैं या फिर कोई प्रकार की दिक्कत होती है तो आप हमें निसंकोच कांटेक्ट कर सकते हैं इन नंबरों पर, ठीक है। और दूसरी बात, PVR Study के फेसबुक पेज को अवश्य लाइक कर दें, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, या फिर आप यूट्यूब पर, माफ करिएगा, फेसबुक पर PVR Study search करके भी पा सकते हैं, जिससे कि आपको अपडेट मिल सके और आप यूट्यूब के अलावा फेसबुक पर भी अपडेट पा सकते हैं। अगर आप ये क्लास PVR Study पर देख रहे हैं तो Maths Asan hai और PVR Study Group channel को अवश्य Subscribe कर लें। अगर आप ये क्लास Maths Asan hai चैनल पर देख रहे हैं तो आप लोग PVR Study Group और PVR Study channel को Subscribe कर लें, क्योंकि आपकी सेवा में 3 यूट्यूब चैनल है आपके। डिस्क्रिप्शन में सभी की लिंक मिल जाएगी, बस आपको क्लिक करना है और फिर आपको देखना है आगे क्या होता है, है ना। आगे चलें, आप हमें कोई भी प्रॉब्लम के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं, पढ़ाई से संबंधित जानकारी के लिए pvrstudy.com visit कर सकते हैं। अगर कोई समस्या होती तो नंबर पे कांटेक्ट करिए, और हाँ, अगर कोई सवाल है तो उसे आप हमें लिख के भेज सकते हैं pvrstudy@gmail.com पर। तो ये हमने आपको सारे प्रोसेस बता दिए, अब आगे सोचना आपको है और करना आपको है। इन्हीं सभी बातों के साथ मैं Prajkumar यदुवंशी आप सभी से विदा लेता हूं। फिर से मिलूंगा अगली Class के साथ। आप सभी व्यस्त रहें, मस्त रहें और देखते और दिखाते रहें PVR Study, आपका अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल। यहाँ पर हम लोग सिखाते नहीं, आपने सुना होगा ना क्या बोलते हैं वो एबी सिंह आपके, पढ़ाते नहीं सिखाते हैं, जीरो से हीरो बनाते हैं। तो भाई हर दिन की Class देखिएगा। आज के लिए इतना ही, thank you.